हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बाना ने बताया कि सम्मेलन में वर्तमान परिवेश में समाज में बदलाव को देखते हुए सिक्षा को बढ़ावा देना समाज में व्याप्त कुर्तियों को जड़ से समाप्त करने जैसे मुद्दो पर विचार कर नशामुक्त समाज के निर्माण में युवाओं की भागीदारी सुनिश्चित करने पर निर्नाई लिये जाएंगे सम्मेलन की तयारियों को लेकर स्थान ये महाविर पार्क में बैठक का आयोजन किया गया बैठक को संबोधित करते हुए बाना ने बताया कि अब हमें हमारे समाज को नशामुक्त करना होगा इसके पहल बाना परिबार आगामी सम्मेलन में निर्णाय कर करेगा उन्होंने कहा कि होनारों को आगे लाने के लिए उन्हें सम्मानित किया जाएगा सिख्षा से ही विकास का सफर तय किया जा सकता है इसके लिए हम सब को आगे आना होगा उन्होंने बताया कि सम्मेलन में देशवर के बाना परिबारों को आमंत्रित किया जाएगा एवं सम्मेलम में गोत्र उत्ठाम के लिणे विचार विमर्ष के साथ किये जाएंगे मोटा राम बाना, गोमा राम, गिर्धारी राम, बगता राम, मोटा राम दुदू, शवन बाना खोसकर, अमर सिंग राज कुमार, परमान राम भियार, चिमना राम दुदूवा, गूरा राम जालिपा, विर्मा राम भादरेस, लुम्बा राम, रेखा राम, मोटा राम बान गोमा राम, गिर्धारी राम, बगता राम, मोटा राम दुदू, शवन बाना खोसकर, अमन सिंग राजकुमार, परमान राम वियाड, चिमना राम दुदवा, गोरा राम जालुपा, विर्मा राम धाद्रेस, लूंबा राम, रेक राम, तेजा राम, डुंगर बाना जागू टीवे के सम्वादाता से बात करते हुए राश्च्री अध्यक्ष अखिल भारतिया बाना जाट परिवार संस्था के डूंगर सिंग बाना इन्होंने ये कहा सने मिलन और प्रतीबा समान समारो कारिक्रम तै हो गया है हमारे 28 और 29 मई को इस्तान है इंद्र प्रस्त माबार रोड भार मेर में वहां रखा जाएगा जगे जगे से अरियाना पंजाब दिल्ली यूपी सब जगे से पूरे भारत के बना परिवार की लोगियां अपनी उपस होती देंगे और सब समाज एक पूरीतिया है उजे रहे समाज की व्यवस्ता में क्या बदलाव लाना चाहिए आज के समय को देखते हुए के बारे में यहां दो दिन तक हम बाली का सिक्षा है चर्चा करेंगे बतलब सब जागरू टीवे के लिए बाढ़ मेर से खास रिप स्वेड में से भी आज सेंगे इस शेवाल टीवkeit बास पूरीतिया है बारे में सिक्षा हुए